So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रिवीजन क्लास। बताइए पहला प्रश्न, सरस्वती सम्मान 2021 किसे मिला? तो बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, तो आंसर होगा रामदरश मिश्रा को, और उनके कविता संग्रह मैं तो यहाँ हूँ के लिए। और कौन से नंबर का है? इकतीसवें नंबर का है, थर्टी फर्स्ट। कौन देता है? के के बिरला फाउंडेशन देता है। इसमें पुरस्कार राशि कितनी होती है? पंद्रह लाख रुपए होती है। पहला सरस्वती सम्मान कब और किसे मिला था? 1991 में हरिवंश राय बच्चन को मिला था। अगला है विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा सात अप्रैल को। इसकी थीम है अवर प्लेनेट अवर हेल्थ, हमारा ग्रह हमारा स्वास्थ्य। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना होती है सात अप्रैल 1948 को, और इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में, और इसके अध्यक्ष कौन है? तेद्रोस अधानोम है। अच्छा, वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे कब मनाते हैं? ये भी याद रखो, विश्व मुख स्वास्थ्य दिवस 20 मार्च को। अगला है देश का सबसे ऊंचा मेडिकल टावर ये कहाँ पे बनेगा? तो ये बनेगा जयपुर में, और जयपुर में भी कहाँ पे? जयपुर में जो एसएमएस हॉस्पिटल है वहाँ पे। ये 24 मंजिला टावर होगा, इसमें आपको लगभग 1200 बेड मिलेंगे, 20 ऑपरेशन थिएटर होंगे, और ऊपर ही ऊपर एक हेलीपैड भी होगा एयर एम्बुलेंस के लिए। इसकी टोटल हाइट की बात करोगे तो 116 मीटर है। ये 2023 तक बनकर तैयार हो जाएगा। और इसके वास्तुकार कौन है? अनूप बरतरिया। अच्छा, स्टेचू ऑफ इक्वलिटी कहाँ पर है? हैदराबाद में आपको मिलेगी। और स्टेचू ऑफ यूनिटी ये केवड़िया गुजरात में है। अच्छा, स्टेच्यू ऑफ इक्वलिटी जो कि संत रामानुजाचार्य जी की स्टेच्यू है, 216 फीट ऊंची है, ये आपको मिलेगी तेलंगाना की कैपिटल हैदराबाद में। जबकि statue of unity Kevadia Gujarat में है, सरदार पटेल जी की स्टेच्यू है, इसकी ऊंचाई है 182 मीटर, सबसे ऊंची स्टेच्यू है ये। और स्टेच्यू ऑफ पीस ये आपको मिलेगी पाली राजस्थान में। ये आचार्य श्री विजय वल्लभ सुरीश्वर जी महाराज जी की ये स्टेच्यू है, एक सौ इक्यावन, वन फिफ्टी वन मीटर ऊंची है। और अगर पूछे देश का सबसे ऊंचा एयर प्यूरिफायर कहाँ पे लगाया गया? चंडीगढ़ में। चलिए बताइए, वैज्ञानिकों ने इंसानों के शरीर में एक नया अंग खोजा अभी, उसका नाम क्या है? रेस्पिरेटरी एयरवे सेक्रेटरी। कहाँ पे खोजा इसे? लंग्स में खोजा। और इसका काम क्या होगा? एल्वुली, जिसे रेस्पिरेटरी सिस्टम की यूनिट इकाई कहते हैं, अगर ये एल्वुली डैमेज हो जाती है तो उसे ठीक करता है ये, ये इसका काम होता है, ध्यान रखना है इसका नाम भी। अगला है चमेली देवी जैन पुरस्कार 2021, ये किसे मिला? आरिफा जोहरी को, ये मुंबई की एक पत्रकार है। और पत्रकारिता के क्षेत्र में एक और काफ़ी इंपॉर्टेंट पुरस्कार दिया जाता है, उसका नाम पुलित्जर पुरस्कार है। और पत्रकारिता से याद आएगा आपको वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे। बताइए आप लोग ही वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाते हैं, और वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जो आया था उसमें भारत की रैंक क्या थी और Top पे कौन था, जिसको जारी करता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर।
और हाँ गाइस, अनअकैडमी आपके लिए लेकर के आया है बढ़िया बैचेस ताकि आपकी तैयारी हो एकदम पक्की। तो आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस। देखो आपको बैचेस बिल्कुल बेसिक से लेके बिल्कुल हाई लेवल तक मिल जाएंगे और जितने भी बैचेस हैं, जितने भी कोर्सेज हैं, उनमें आपको डेडिकेटेड डाउट सेशंस भी मिलेंगे। तो ये एक ऐसा मौका है जहां पे आप एडुकेटर्स के साथ लाइव इंटरेक्ट करके अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। और इसी सब्सक्रिप्शन में आपको मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, डिटेल्ड एनालिसिस और एक्सप्लेनेशन के साथ। तो अगर आप बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये सही मौका है इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाने का। और हाँ, बिना कोई वक्त जाया कीजिए, सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस पर और इस मौके का फायदा उठाएं। तो करना क्या है बेसिकली, बिना कोई देरी किए जाइए और अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, मेरा कोड इस्तेमाल करना मत भूलिएगा। कौन सा? Crack exam 10, क्योंकि इसे यूज करते ही आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, आपकी फीस कम हो जाएगी। तो जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां जाकर के आप इसे चेक कर सकते हैं और इनका फायदा उठा सकते हैं।
अगला है हमारे नए थल सेना अध्यक्ष आर्मी चीफ, इनका नाम बताना है आपको। आर्मी डे तो आप जानते ही हो, 15 जनवरी को मनाते हैं। और हमारे वैसे एयर चीफ मार्शल कौन है? विवेक राम चौधरी है। और एयरफोर्स डे आपका 8 अक्टूबर को होता है। और नेवल चीफ है आर हरि कुमार और नेवल डे 4 दिसंबर को होता है। किस एशियाई देश ने अफीम की खेती पर प्रतिबंध लगा दिया अभी? तो आंसर होगा अफगानिस्तान ने। अफगानिस्तान में दो डैम आपको याद रखने, एक है सलमा डैम जिसे फ्रेंडशिप डैम भी बोलते हैं और एक शहतूत बांध भी है। भारत की सहायता से इनको बनाया गया, इसलिए याद रखना है। अच्छा, सार्क का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? काठमांडू नेपाल में है। और सार्क का नवीनतम अभी 8वां मेंबर यही बना था, अफगानिस्तान। वैसे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की बात करेंगे, उसका नवीनतम सदस्य देश भी यही बना था, अफगानिस्तान, 164 नंबर का। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना होती है 1995 में, हेडक्वार्टर मिलेगा आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में। और इसकी पहली महिला डायरेक्टर जनरल बनी थी कौन? नागोजी ओंकाजा इवेला, ये नाइजीरिया से हैं। अच्छा, अफगानिस्तान से भारतीयों को वापस भारत लाने के लिए एक ऑपरेशन चलाया था हमने, नाम है उसका ऑपरेशन देवी शक्ति। और यूक्रेन से भारतीय जो छात्र थे उनको वापस लाने के लिए जो ऑपरेशन चलाया था उसका नाम था ऑपरेशन गंगा। चलो मुझे तो ये बता दो आप, निजी इस्तेमाल के लिए भांग को मंजूरी देने वाला पहला यूरोपीय राष्ट्र कौन सा बना था? तो आंसर होगा माल्टा। और बताओ अभी किस देश ने औषधीय उपयोग के लिए भांग की खेती को लीगल कर दिया? लेबनान। अभी भांग की खेती को ख़त्म करने के लिए किस राज्य ने ऑपरेशन परिवर्तन शुरू किया था? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। अच्छा, जनजातीय गौरव दिवस कब मनाया हमने? 15 नवंबर को मनाते हैं हम ये। बिरसा मुंडा जी की जयंती होती है, जिन्हें धरती बाबा या चमत्कारी बाबा भी कहा जाता है। और आपको याद होगा इनके नाम पे एक हॉकी स्टेडियम बनाया हमने, जो कि भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम है। कहाँ पे? उड़ीसा के राउरकेला में।
और एक एयरपोर्ट भी मिलेगा इनके नाम पे, इंटरनेशनल एयरपोर्ट है रांची झारखंड में। इनके नाम पे दो बुक आप लोग पढ़ चुके हो, दोनों ही Current Affairs की ही पार्ट है। एक है बिरसा मुंडा जनजातीय नायक, इसको लिखा है आलोक चक्रवाल ने, और एक है the legend of Birsa Munda, इसको लिखा है तुहीन ए सिन्हा और अंकिता वर्मा ने मिलके, ये भी याद रखना। अच्छा बताइए आप तो कि वन्य जीवों को कानूनी अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना? तो आंसर होगा इक्वेडोर। और अगर आपसे प्रश्न पूछते हैं अभी किस संस्था ने वन्य जीव संरक्षण बॉन्ड यानी कि वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन बॉन्ड को जारी किया, तो आंसर होगा वर्ल्ड बैंक। देखो इक्वेडोर की कैपिटल तो होगी क्विटो, यूएस डॉलर करेंसी है और प्रेसिडेंट है गुइलर्मो लासो। और वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे हम 3 मार्च को मनाते हैं, ये भी याद रख लो। चलिए बताइए विश्व पेंगोलिन दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 19 फरवरी को। फरवरी के तीसरे शनिवार को मनाया जाता है वैसे ही है, तो इस बार तो हमने 19 फरवरी को मनाया। बताइए विश्व मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 19 फरवरी को ये भी। और ये 19 फरवरी को क्यों मनाते हैं? क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 19 फरवरी 2015 को राजस्थान के श्री गंगानगर जिले के सूरतगढ़ में मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना शुरू की थी, इसीलिए। अच्छा, इसकी टैगलाइन क्या है? स्वस्थ धरा खेत हरा। और आपको बता दूं कि 2015 को अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष के रूप में मनाया गया था। अच्छा, वैसे एक वर्ल्ड सॉइल डे भी आप सुनोगे जो 5 दिसंबर को हम मनाते हैं। चलो आप तो ये बताओ किस मृदा को रेगुर कहते हैं? रेगुर मृदा, काली मिट्टी को। और ये किसकी खेती के लिए उपयोगी होती है? कपास की खेती। आप लोग टाइप करके बताओ विश्व कपास दिवस, वर्ल्ड कॉटन डे कब मनाया जाता है? एक अच्छी मृदा की बात करें तो उसमें जो नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, पोटेशियम है, वो कितना होना चाहिए, मतलब किस रेशियो में होना चाहिए? तो four is to two is to one के रेशियो में होना चाहिए, ये भी ध्यान रख लो। विश्व सामाजिक न्याय दिवस ये मनाते हैं 20 फरवरी को, यानी कि world social justice day. Theme क्या रही? Achieving social justice through formal employment. अच्छा, आपको याद होगा हमारे सोशल जस्टिस मिनिस्टर कौन है? वीरेंद्र कुमार है। फिर बताइए अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाते हैं? 21 फरवरी को, यानी कि international mother language day. Theme क्या है? बहुभाषी शिक्षा के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग, चुनौतियां और अवसर, यानी कि using technology for multilingual learning, challenging and opportunities. और भाषा से आपको याद आएगा अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस भी होता है, इंटरनेशनल साइन लैंग्वेज डे 23 सितंबर को होता है। वैसे आपके भारतीय संविधान के 8वीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं वर्तमान में? 22 हैं। और ज्ञानपीठ पुरस्कार कितनी भाषाओं में देते हैं? तो 23 भाषाओं में, 22 तो ये हो गई आपकी संविधान वाली, एक अंग्रेजी हो गई। अच्छा, छप्पनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया? नीलमणि फूकन को। और सत्तावनवा मिला है दामोदर मावजो को। जबकि अगर बात करते हैं साहित्य अकादमी पुरस्कार की, तो वो कितनी भाषाओं में दिया जाता है? 24 भाषाओं में। 22 तो संविधान की 8वीं अनुसूची वाली हो गई, एक अंग्रेजी हो गई और एक राजस्थानी हो गई।
और आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बता दो हिंदी और अंग्रेजी का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे दिया गया। अगला देखिए, विश्व चिंतन दिवस वर्ल्ड थिंकिंग डे मनाया गया 22 फरवरी को। थीम थी हमारा विश्व हमारा समान भविष्य, our world our equal future. केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस 24 फरवरी को मनाया जाता है, central excise day. World NGO day ये होता है 27 फरवरी को। बाकी नेशनल प्रोटीन डे ये भी 27 फरवरी को होता है, इसकी थीम है फूड फ्यूचरिज्म। और दुर्लभ रोग दिवस रेयर डिजीज डे ये 28 फरवरी को होता है। थीम क्या रही? अपने रंग साझा करें, शेयर your colours. राष्ट्रीय विज्ञान दिवस नेशनल साइंस डे 28 फरवरी को होता है। एक्चुअली में सर सी वी रमन जी ने 28 फरवरी 1928, 1928 को रमन इफेक्ट की खोज की थी। उसके लिए उन्हें फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार भी मिला था और हम इसीलिए 28 फरवरी को ये दिन मनाते हैं। और इसकी थीम क्या रही इस बार की? सतत भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण। अब पुराने महीने के Current Affairs का हम लोग रिवीजन करेंगे। तो बताइए भारत की तेईसवीं महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी है? तो आंसर होगा प्रियंका नुटक्की। और अगर आपसे पूछते कि भारत की पहली महिला ग्रैंड मास्टर कौन थी तो आंसर होगा एस विजयलक्ष्मी। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 8 मार्च को। और इसकी थीम क्या थी? Gender equality today for a sustainable tomorrow. जबकि राष्ट्रीय महिला दिवस होता है 13 फरवरी को। माइक्रोसॉफ्ट किस शहर में भारत का सबसे बड़ा डेटा सेंटर क्षेत्र स्थापित करेगा? तो आंसर होगा हैदराबाद में। और माइक्रोसॉफ्ट का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है, इसके सीईओ सत्या नडेला है। अच्छा मुझे बताओ, एक तो ये सत्या नडेला हो गए और एक गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई हो गए, इन्हें अभी कौन सा सम्मान मिला? पद्म पुरस्कार मिला है, कौन सा वाला? पद्म भूषण, पद्म विभूषण या पद्मश्री? हैदराबाद में ही भारत का पहला ओपन रॉक म्यूजियम खुला है। स्टेच्यू ऑफ इक्वलिटी आपको हैदराबाद में मिलेगा, जो कि 216 फीट ऊंची संत रामानुजाचार्य जी की स्टेच्यू है। दूरसंचार विवाद निपटान और अपीलीय व न्यायाधिकरण का अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो आंसर होगा डी एन पटेल को। बताइए स्टडी इन इंडिया मीट 2022 का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा ढाका में, बांग्लादेश की कैपिटल ढाका में। उद्देश्य क्या रहा? विश्व के जितने भी छात्र हैं उन्हें भारत में स्टडी के लिए प्रोत्साहित करना। बताइए अभी किस मंत्रालय ने संभव और स्वावलंबन पहल को शुरू किया? तो आंसर होगा एमएसएमई मंत्रालय, जिसके मंत्री हैं नारायण राणे। उद्देश्य क्या है? प्लास्टिक कचरे को समाप्त करना। Annual India solar market update report 2021 के अनुसार भारत ने वर्ष 2021 में कितने गीगावाट सौर क्षमता स्थापित की है? तो आंसर होगा 10 गीगावाट। गीगा की वैल्यू होती है 10 की पावर 9। अच्छा बताइए अभी श्रम मंत्रालय ने कौन सी पहल शुरू की थी? तो आंसर होगा डोनेट अ पेंशन। विश्व टेनिस दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 7 मार्च को। हर मार्च के पहले सोमवार को ये मनाया जाता है। अगला है छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा का अनावरण कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा पुणे में। 1850 किलो की है ये स्टेच्यू, जिसकी लंबाई है 9.5 फीट। ये गन मेटल से बनी हुई है। बढ़ते आगे। फिर बताइए किस राज्य सरकार ने कौशल्या मातृत्व योजना शुरू की? तो आंसर होगा छत्तीसगढ़ सरकार ने। इसमें क्या होगा? दूसरी बेटी के जन्म पे महिला को पाँच हजार रुपये दिए जाएंगे, जिससे वो अपना आसानी से भरण पोषण कर सके। अगला है मातृशक्ति उद्यमिता योजना, ये किसने शुरू करने की घोषणा की? तो आंसर होगा हरियाणा सरकार ने। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के नए अध्यक्ष कौन बने? टी राजा कुमार। इसका हेडक्वार्टर मिलेगा पेरिस फ्रांस में। आरबीआई ने फीचर फोन के लिए किस यूपीआई आधारित पेमेंट प्रोडक्ट्स को लॉन्च किया? तो आंसर होगा यूपीआई 123 पे। तो मतलब अब जो एंड्रॉयड फ़ोन होते हैं उससे तो आप यूपीआई की थ्रू पैसे ट्रांसफ़र कर ही सकते हो, लेकिन अब फीचर फ़ोन होते हैं वो बटन वाले फ़ोन, उससे भी आप पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हो। अगला है किस संस्थान ने सुपर कंप्यूटर परम गंगा को स्थापित किया? कहाँ पे स्थापित किया? आईआईटी रुड़की में। और गंगा से आपको याद आएगा यूक्रेन में जो भारतीय छात्र फंस गए थे उनको वापस लाने के लिए ऑपरेशन गंगा चलाया था। और अफगानिस्तान से भारतीयों को लाने के लिए कौन सा चलाया था? देवी शक्ति, ऑपरेशन देवी शक्ति। बताओ फिर धूम्रपान निषेध दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 9 मार्च को। एक्चुअली में मार्च के दूसरे बुधवार को मनाया जाता है, तो हमने तो 9 मार्च को मनाया। थीम क्या है? क्विट योर वे. किसे 2022 के अंतर्राष्ट्रीय महिला साहस पुरस्कार के लिए चुना गया? तो आंसर होगा रिजवान हसन को, ये बांग्लादेश के हैं। फिर बताइए बोध गया में भगवान बुद्ध की भारत की सबसे बड़ी शयन मुद्रा में मूर्ति का निर्माण किया जा रहा है। इस मूर्ति की लंबाई कितनी है? 100 फीट लंबी है, ये 30 फीट ऊंची है। इसके वास्तुकार है पिंटू पॉल। किस मंत्रालय ने समर्थ अभियान को लॉन्च किया? तो आंसर होगा एमएसएमई मंत्रालय ने। और एमएसएमई डे हम 27 जून को मनाते हैं। माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज इसकी फुल फॉर्म होती है। अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ पे किया गया? ऊंट महोत्सव हम राजस्थान के बीकानेर में मनाते हैं। अब हम कल के Current Affairs को रिवाइज करेंगे।